केंद्रिय मंत्री सड़क परिवहन एवा मिराज मार्क मानिय श्री नितिन गड़करी जी से मैं गुजारिश करती हूँ कि आज के इस बेहत खुशी के अवसर पर वे अपने विचार प्रकट करें हमारे देश के लवक प्रधान मंत्री आधरिणिय नरेंद्र मोदी जी आधरिणिय महामेम राज्यपाल भगत सेंग कोशियर जी आधरिणिय मुख्य मंत्री एकनाज जी उपमुख्य मंत्री देवेंद्र जी केंद्र सरकार में मेरे सेहोगी आधरिणिय रावसाइब दानवे डॉक्टर भारती पवार, आदर्णिय चंदरशकर बावनकुले जी, सभी अतितिगंड और उपस्तिस सभी भाई और बहनों सबसे पहले देश के रुधे स्थान और भारत का टाइगर कैपिटल तथा ओरेंज सिटी से मशुर इस नाकपूर में आदर्णिय प्रधान मंत्री जी का मैं नाकपूर की जनता की तरफ से रुधेपूर वक्स वागत करता हूँ, उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आज मुझे बहुत खुश है इस बात की कि हमारे यहां जो बड़े-बड़े कारेकरम हो रहे हैं, उसमें विशेश रुप से हमारी महराष्ट सरकार ने संब्रुद्धी महामारगा का भी उद्गाटन हो रहा है स्वर्गिया बाड़ा साहिब ठाकरे सम्हाराष्ट सम्रुद्धी महामारगा यह हमारे विधर्ब और मराठ्वडा के विकास के लिए बहुत आवश्चक है मुझे बहुत खुशी है कि आदर्णिया देवेंद्र जी ने मुख्य मंत्री के काल में इस मारग की शुरुद्ध करने का संकल्प किया एकनाज जी उस सम्में मंत्री थे उन्होंने विशेश रुप से इसकी जिम्मेदारी संबाली और आज एकनाज जी और देवेंद्र जी के नेत्रूतों में इस महा मारग का अंदिर्मान पुरा हुआ है जो विधर्म और मराट फड़ावे पिछड़े वे क्षेत्र के लिए एक बहुत बड़ी सवगात है मैं विशेश रुप से अध्रणिय एकनाज शिंदे जी का, देवेंद्र जी का, MSRDC के सभी अधिकारियों का, महाराष्ट सरकार का रुदहे से अभिनंदन करता हूँ उनको बहुत बहुत शुमकामनाय देता हूँ वैसे MSRDC से मेरा बहुत भावनात्मक रिष्टा रहा है मैं MSRDC का संस्तापक भी हूँ और उसी समय मुंबे में पच्पन उड्डानपूल और देश का पहला एक्सप्रेस हाइवे मुंबे पुना एक्सप्रेस हाइवे और वरली बांदरा सीलिंग प्रोजेक्ट MSRDC के ज्वारा ही बनाए गए थे और आज MSRDC ने ये भी काम किया है इसके लिए मैं निश्चित रुप से MSRDC का देवेंद्र जी का और एकनाज जी का रुधे से स्वागत करता हूँ इस काम में सबसे महत्वपुना बात है कि परदानमंत्री जी इस बात का जिकर करते है वो विशेश रुप से अमरुष सरुवर का जलस अंधारन का दवनने वाले पानी को चलने के लिए लगाओ चलने वाले पानी को रुखने के लिए लगाओ और रुखेवे पानी को जमिन को पीने के लिए लगाओ गाओ का पानी गाओ में खेत का पानी खेत में घर का पानी घर में मुझे बहुत खुशी है कि विशेश रुप से ये मार्ग बनाते समय बहुत बड़े प्रमान पर विशेश शुप से तालाब, नदिया, नालो की खुदाई की गई और अनेक प्रकार से वाटर कॉंजरेशन का काम भी बड़े प्रमान पर हुआ है इसके लिए भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ छे सो लाग क्यूबिक मीटर का वाटर स्टोरेज कैपेसिटी बड़ी तीन सो फॉर्म पॉंट्स, दो सो पचास नदिनालो का खुली करण और चार सो पास तालाब की खुदाई ये भी काम हमने राष्टिय महावर्ग बनाते समय किया है मुझे विश्वास है कि हमारे हां अमरुष सरवर में भी बहुत बड़े प्रमान पर ये काम हुआ है इसी हाइवे से मुझे इस बात की खुशी है कि प्रदान मंतरी जी के नेतरुत्व में हम अवरंगाबाद से पूने तक हाइवे बना रहे है और जल्दी ही उसके कारे का शुबारंब होगा जिससे नाकपूर से पूने हम केवल छे घंटे में पहुचेंगे ये मेरा विश्वास है इसके साथ साथ विशेश रुप से महाराष्ट में हम छे एक्सप्रेस हाइवे बना रहे है एक सूरत चेन्ने ही है जो सूरत से मुंबई में पूना में ट्राफिक आता है साथ के तरफ जाने का अब वो मुंबई वार पूना नहीं आएगा मुंबई को पुलिश अदुर्शन से मुक्ति मिलेगी और सूरत से नासिक, नासिक से अम्मदनगर अम्मदनगर से सोलापूर और सोलापूर से बैंगलोर, मैंगलोर, तिरवेन्दरम, चेनने, हैधराबाद, पूरे दक्षिन के तरफ जाएगा इन दोर से हैधराबाद एक गुर्दगती महामारग बनि रहा है हैधराबाद से राइपूर, ये मारग भी महाराष्टा से जाने वाला है नाकपूर से विजेवाड़ा, पूने से बंगलूर और पूने से उरंगाबाद ये करीब महराश्ट में 75,000 करोड के ग्रीन एक्सप्रेस हाईवे अधरनिय प्रदान मंतरी जी के मारगे दर्शन में होने वाले है मुझे आज बहुत खुशी है कि ये एम्स प्रदान मंतरी जी की देन है आज इस एम्स के कारण विधर्ब, मराटफड़ा और 36 गड़ की जनता को बहुत अच्छी वैद्य के सुईदाय मिली है और इसके साथ साथ जो आएम है उसकी भी बिल्डिंग इतनी सुन्दर है कि पूरे देश से इसको देखने के लिए लोग आने लगे है मुझे बहुत खुशी है कि प्रदान मंतरी जी ने दोनों नाकूर को देकर हमारे लिए बहुत बड़ी फैसिलिटी तयार की है मैं उनको रुदे से धन्यवाद देता हूँ आज नाकूर मेट्रो का प्रदान मंतरी जी ने राष्ट समर्पित किया है और उसके बाद उन्होंने मेट्रो टू का भी आज भूमी पूजन किया है इसके लिए भी मैं उनको रुदे से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ अजनी और हमारा में स्टेशन इसका भी आधुनिकरन करने के भी प्रकल पकले आज उन्होंने विशेश रुप से उसका भी भूमी पूजन किया है मज़े बहुत खुशी है कि हमारी जो मेट्रो है यह आईसा भारत का एक मातरप प्रोजेक्ट है कि जो फास्सर्व मेट्रो महराज देश में पहली बार पूरी हुई कम समय में गिनीजिजिवूक और रिकॉर्ड में इसका नाम है और करीब करीब एशिया बग रिकॉर्ड में चार रिकॉर्ड इसने बनाए है देश का पहला मल्टी लेयर ट्रांस्पोर्ट सिस्टम 3.14 किलोमेटर डबल डेकर फ्लाइवर ये विश्व का रिकॉर्ड बना है ये ग्रीन मेट्रो है और इसके लिए भी इस बात का में बहुत अभिमाद है मेट्रो का भी काम बहुत अच्छा हुआ है हमारे दिक्षित जो मेट्रो के प्रमूख है उनके नेतरुत्व में बहुत अच्छी क्वालिटी और बहुत अच्छा काम हुआ है आज बंदे भारत जैसी आत्यादुनी ट्रेन के भी शुरुवात नाकपूर से बिलासपूर के बीच में अधिरनिया प्रधान मंत्रीजे ने किये उसी के लिए भी मैंन को धन्यवाद देता हूँ और विशेश रुप से पहली बार देश में रेलवे मंत्रा लेने हमारे ब्राडगेज का उपयोग करके नाकपूर से अमरावती नाकपूर से चंद्रपूर और नाकपूर से गुंदिया नाकपूर से छिनवाडा नाकपूर से बैतूल और नाकपूर से रामटेक यहां भी हम पॉडगेज मेट्रों की कॉस केवल 4 करोड रुपे पर किलोमेटर है और पब्लिक प्रावेट सेक्टर से इन मेट्रों के लिए हम नए रोजगारों बेरोजगारों को ये काम देने के लिए सोच रहे हैं। और सम्रुद्धी महामारग एक अइतियासिक महामारग बनाया इसके लिए भी देवेंद्र जी को और एकनाच शिंदे जी को भी बहुत पहुत धन्यवाद और उनका अभिन्नन करते हुए मैं अपनी बात को समाथ तक करता हूँ धन्यवाद नमस्कार।